Hello everyone, welcome to the new video from StudyBuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो यार आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है एमबीए एस्पिरेंट्स के लिए, बिकॉज आज हम बात करने वाले हैं सैप राउंड के बारे में। सैप राउंड जिसको समटाइम्स सप्लीमेंट्री एडमिशन प्रोसेस या सुपर न्यूमररी एडमिशन प्रोसेस भी कहा जाता है। तो आज की वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं इन तीन इंस्टीट्यूशंस के बारे में जो कि सैप राउंड कंडक्ट करवा रहे हैं, IIM Jammu, IIM Bodhgaya and IIM Sirmaur. क्या होने वाला है सैप राउंड, क्या क्या चीजें आपको इसके बारे में पता होनी चाहिए, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको कैट एंड एमबीए के मॉक्स एंड वीडियोस प्रोवाइड होते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है StudyBuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है StudyBuzz. तो फ्रेंड्स अगर हम सबसे पहले बात करें कैप की, तो कैप क्या होता है? Common admission process. कैप के अंदर जनरली ये नाइन आईएम्स पार्टिसिपेट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल काशीपुर, रायपुर, रांची, त्रिची, उदयपुर, बोधगया, जम्मू, संबलपुर एंड सिरमौर, जिसमें से जो हमारे काशीपुर, रायपुर, रांची और त्रिची से लेके उदयपुर तक जो है वो न्यू आईएम्स हैं। उसके बाद बोधगया, जम्मू, संबलपुर एंड सिरमौर ये हमारे बेबी आईएम्स हैं। कॉमन एडमिशन प्रोसेस का क्या मतलब होता था कि एक ही इंस्टीट्यूशन इन सब के बिहाफ पे पीआई करवा लेगा, जो भी वैट पीआई करवाना है, जो भी सेकेंड राउंड में होता है वो एक ही इंस्टीट्यूट करवा लेगा और वो ही मार्क्स सारे इंस्टीट्यूट्स में भेज दिए जाएंगे। यानी कि बच्चों को इंडिविजुअली हर एक के इंटरव्यू के लिए अपीयर करने की जरूरत नहीं है, एक का ही जो भी कॉमन राउंड सैप सीएपी राउंड में करवा रहा है उसके बस एक इंटरव्यू में अपीयर होना है और वो ही मार्क्स हर एक जगह पे आपके चले जाएंगे। अब इसी से मिलता जुलता एक और चीज है सैप राउंड। सैप राउंड के बारे में अगर हम बात करें तो सैप राउंड जैसे कि मैंने आपको बताया था सप्लीमेंट्री एडमिशन प्रोसेस या सुपर न्यूमररी एडमिशन प्रोसेस भी होता है और इसको तीन इंस्टीट्यूशंस इस बार देखने के लिए मिल रहा है। बाकी अगर कोई भी और इसके बारे में करवाता है, सैप राउंड को इंक्लूड करता है, तो उसके लिए भी हम एक सेपरेट वीडियो बना लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए संबलपुर या कोई और इंस्टीट्यूशन करता है तो उसके बारे में भी बना लेंगे। सो, अभी जम्मू, बोधगया एंड सिरमौर ये तीन करने वाले हैं। सो, इसके अंदर बेसिकली क्या होता है सैप राउंड में, मान लीजिए आपका कैप राउंड में एडमिशन नहीं आया या आपकी कैप राउंड के थ्रू कॉल नहीं आई, तो आपको थोड़ी सी कम एलिजिबिलिटी या स्कोर के ऊपर आप सैप राउंड के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कैप राउंड के थ्रू इस कॉलेज को कन्वर्ट नहीं कर पाए तो आप सैप राउंड के थ्रू भी इन कॉलेजेस में अप्लाई कर सकते हो।
फॉर एग्जाम्पल जब से सबसे पहले अगर मैं बोध गया के बारे में अगर बात कर लूं तो ये आपकी स्क्रीन के सामने इसका डेटा है। तो बोध गया का आप देख सकते हो कि कैट 2022 के रिजल्ट के लिए ये यूज करेगा। तो अगर आपका इतना स्कोर अचीव हो रहा है और मान लीजिए आपको कैप राउंड की कॉल नहीं आई है, सो आप सैप राउंड में भी बोध गया के थ्रू अप्लाई कर सकते हो, बोध गया के अंदर। सो इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स आपको बोध गया की IIM Bodhgaya की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। और अगर हम फाइनल सिलेक्शन के बारे में देखें तो कैट को 50% वेटेज दी जाएगी, पर्सनल इंटरव्यू को 20% वेटेज दी जाएगी, प्रोफाइल को 30% वेटेज दी जाएगी। उन्होंने बताया ओवरऑल कैट स्कोर में 45% जो रहेगा उसमें 5 वीआरसी को 5% ये एडिशनल वेटेज देने वाले हैं। उसके बाद पर्सनल अपीयरेंस जो पर्सनल इंटरव्यू है उसके अंदर 20% वेटेज है और ये जो प्रोफाइल है 30%, इसमें एकेडमिक प्रोफाइल के 12% वेटेज होगी, वर्क एक्स की 16% वेटेज होगी और डाइवर्सिटी की 2% वेटेज रहेगी। उसी तरह अगर हम IIM Jammu के बारे में बात करें तो इन केस अगर आपको कैप राउंड के थ्रू कॉल नहीं आई है और आपकी इतनी कट ऑफ अचीव हो गई है, जो कि आप देख सकते हो कैप से थोड़ी कमी है, यानी कि मान लीजिए यहाँ पे 90 या 87 है और ईडब्ल्यूएस में इतनी और बाकी सब में इतनी है, अगर आपकी इतनी अचीव हो रही है, इससे ऊपर है, तो आप इनके सैप राउंड के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो। सैप राउंड की डिटेल्स आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। तो यानी कि कैप से थोड़ी सी कम कट ऑफ के अंदर आपको सैप राउंड की भी कॉल आ सकती है। अगर हम इसमें फाइनल सिलेक्शन के बारे में बात करें तो कैट को ये 40% वेटेज देने वाले हैं, पर्सनल इंटरव्यू को 30 मार्क्स देने वाले हैं और प्रोफाइल को 30 मार्क्स देने वाले हैं। सो, इन्होंने बताया कैट स्कोर को जो है 40% वेटेज देंगे, सो उसके अंदर मैक्सिमम 40 मार्क्स कोई बच्चा अचीव कर सकता है out of 100 marks. Personal interview के अंदर ये 30 मार्क्स जैसा कि आपको बताया था, और प्रोफाइल में एकेडमिक प्रोफाइल को 10 मार्क्स है, वर्क एक्सपीरियंस को 8 मार्क्स है एंड डाइवर्सिटी को 8 मार्क्स है। एकेडमिक प्रोफाइल भी इन्होंने बताया कि 10th के स्टैंडर्ड्स को इतना दिया जाएगा, 12th को इतना दिया जाएगा और ग्रेजुएशन को इतना दिया जाएगा। तो अगर आपका ओवरऑल प्रोफाइल भी अच्छी है तो आप सैप राउंड के थ्रू भी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट रेफरेंस हमारे पास IIM Sirmaur. IIM Sirmaur भी इस बार इसके अंदर इंक्लूड हो गया, तो यानी कि अगर आपकी पर्सनल इंटरव्यू के लिए इतनी कट ऑफ आई है, अगर आपके कैट में इतने मार्क्स हैं और इन्होंने रेंज दे दी है, अगर आपके 80 से 92 के बीच में है या ईडब्ल्यूएस अगर कोई बच्चा तो 60 से 70 में है, अगर एनसीओबीसी है तो 60 से 74 में, ऑल दो अगर आपके हायर एंड पे होंगे तो ही आपको बेनिफिट है, लेकिन हाँ इन्होंने एक रेंज दे दिया, अगर आपके इस रेंज में है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और फाइनल सिलेक्शन क्या रहेगा, इन्होंने भी बता दिया कि कैट स्कोर को ये 45% वेटेज देंगे, पीआई को 30% देंगे, एकेडमिक परफॉर्मेंस को 10% वेटेज देंगे। उसके अंदर इन्होंने बता दिया 10th के मार्क्स को 3, 12th के मार्क्स को 3 और ग्रेजुएशन को 4। कॉर्पोरेट वर्क एक्स को 10% वेटेज देंगे, एकेडमिक डाइवर्सिटी यानी कि जो नॉन इंजीनियर बच्चे होते हैं उनको 5% वेटेज दी जाएगी। तो इस तरीके से फाइनल सिलेक्शन सिरमौर के अंदर ये करने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स ये है कुछ कंप्लीट डिटेल सैप राउंड के बारे में। तो प्लीज़ इन रिस्पेक्टिव कॉलेजेस की वेबसाइट को आप रेगुलरली विजिट करते रहिएगा ताकि आपको सैप राउंड के बारे में कंप्लीट डिटेल्स मिलती रहे, या जब भी कोई अपडेट होगी तो उसके ऊपर हम चैनल के ऊपर वीडियो बना देंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर कर, प्रेस कर देना। प्लीज़ हमारे साथ whatsapp पे जरूर कनेक्ट हो जाना। आप हमें ईमेल भी कर सकते हो अगर आपकी कोई क्वेरी है तो। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो कर लेना, बिकॉज यहाँ पे हम डेली बेसिस पे बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। और अगर आपको किसी भी live course, pendrive course या किसी भी बैच में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है W W W dot StudyBuzz dot co dot in, यहाँ जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। So thanks a lot, all the best, God bless you.